जय माता दी, जय Shri Krishna, Radhe Radhe. Welcome to my channel moon की mummy real life real home. Akshaya Tritiya पर कौन से पौधे लगाने चाहिए, ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इन पौधों की पूजा करने से किस दिशा में लगाना चाहिए, हमारे सब पाप नष्ट हो जाते हैं, सुख समृद्धि आती है, धन की वर्षा होती है, कुंडली में जितने भी बुरे ग्रह दोष होते हैं वो दूर हो जाते हैं। ये पौधे कौन सी दिशा में लगाने चाहिए, वीडियो को अंत तक देखिएगा। शॉर्टकट में बताऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। सबसे पहले आता है सफ़ेद आंकड़ा। सफ़ेद आंकड़ा को अग्निकोण और दक्षिण दिशा की तरफ लगाना चाहिए। उत्तर दिशा में भी लगा सकते हैं। मुख्य दरवाजे पर अगर इसे लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। इसमें गणेश भगवान का वास होता है। आता है आंवला। आंवले का पूजन अवश्य करना चाहिए। आंवले को भी हमें कार्तिक के महीने में तो आंवले की विशेष तौर पर पूजा होती है। आंवले की पूजा करने से सहस्त्रों यज्ञों का, यज्ञों के समान मतलब हमें फल मिलता है और इसकी 108 परिक्रमा करनी चाहिए। आंवले के नीचे पिंडदान करना चाहिए। केशव भगवान को प्रसन्न करने के लिए आंवला की पूजा करनी चाहिए। आंवला शरीर के लिए, हेल्थ के लिए बहुत लाभदायक होता है, तो आंवले का वृक्ष अवश्य लगाना चाहिए। अब आता है मनी प्लांट। धन से संबंधित यह पौधा पानी में, मिट्टी में लगाया जाता है। धन संबंधी प्रॉब्लम सॉल्यूशन दूर करता है और इसको गोल पत्ते वाली मनी प्लांट को लगाना चाहिए। दक्षिण दिशा में लगा सकते हैं, अग्निकोण में लगा, आग्नेय कोण में लगा सकते हैं। और गाय का कच्चा दूध अगर गमले में डालते हैं पानी में मिलाकर तो मनी प्लांट बहुत जल्दी बढ़ता है। मनी प्लांट को ऊपर की दिशा की तरफ ही लगाना चाहिए, ये नीचे को लटकना नहीं चाहिए, तभी धन की प्राप्ति होती है। मनी प्लांट सिर्फ घर के वातावरण को शुद्ध नहीं करता, बल्कि वास्तु के अनुसार इसे शुभ भी माना जाता है। मान्यता है कि घर में मनी प्लांट रखने से कभी भी पैसों की किल्लत नहीं होती, साथ ही इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा भी दूर हो जाती है। तो कभी भी नेगेटिविटी घर में नहीं आती है। मनी प्लांट लगाने से मन भी खुश रहता है, इसलिए अक्षय तृतीया को मनी प्लांट का जरूर लगाना चाहिए। अब बारी आती है केले के वृक्ष की। केले के पेड़ काफ़ी पवित्र माना जाता है और कई धार्मिक कार्यों में इसका प्रयोग किया जाता है। भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी को केले का भोग लगाया जाता है, केले के पत्तों में प्रसाद बांटा जाता है। तो केले की पूजा के बहुत चमत्कारिक लाभ होते हैं। अब मैं बताती हूँ आपको कपास। कपास जो होती है वो इसकी रुई पूजा पाठ में काम आती है। इसके जो फल होता है वो बहुत सारे वैज्ञानिक आयुर्वेदिक चीज़ों से अगर देखा जाए तो बहुत लाभदायक होता है। इसका मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगी, लेकिन कपास का पौधा आप अपने घर में लगा सकते हैं। इनके जो सीड्स होते हैं वो आप ऑनलाइन मंगा सकते हैं और ये गमले में बहुत अच्छे से हो जाते हैं। तो इसके जो पत्ते होते हैं वो भी लाभदायक होते हैं और एक बार आप लगा लेंगे तो बीज हमेशा आपको मिलता रहेगा। अब बारी आती है पीपल के पेड़ की।
पीपल का पेड़ हम हिंदू धर्म में बहुत विशेष मान रखता है, महत्व रखता है। स्कंद पुराण के अनुसार मूल में ब्रह्मा जी, मध्य में विष्णु भगवान, अग्रभाग में भगवान शिव विराजमान होते हैं। केशव, नारायण, श्री हरि भगवान का इसमें वास होता है। पीपल ही एक ऐसा वृक्ष है जो कभी भी कार्बन डाइऑक्साइड नहीं छोड़ता, ऑक्सीजन ही देता है। पीपल की पूजा की विशेषता होती है। पीपल पर जल चढ़ाने से सभी देवताओं को पूजा हो जाती है, सभी मनोकामना पूरी हो जाती हैं और शत्रुओं का भय नहीं होता, शत्रुओं का नाश हो जाता है। पितृ प्रसन्न होते हैं, शनि दोष दूर हो जाता है। पांच परिक्रमा इसकी लेने से सब प्रकार के कष्ट दूर हो जाते हैं। अधिक समृद्धि और धन धान्य के लिए पीपल पूजा अवश्य करनी चाहिए। अब आती है बात गिलोय की। तो गिलोय से पहले मैं आपको बता दूं, रात के आठ बजे के बाद पीपल की पूजा कभी नहीं करनी चाहिए। लक्ष्मी की बहन दरिद्रता का वास हो जाता है, तो दरिद्रता ना आए इसलिए कभी भी हमें पीपल के वृक्ष की पूजा रात के आठ बजे के बाद नहीं करनी चाहिए। ये है नीम गिलोय। अब मैं आपको बताती हूँ नीम गिलोय। गिलोय में बहुत अधिक मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। नीम गिलोय से कभी सभी जो बीमारियां होती हैं वो दूर होती हैं, रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है और डैमेज जो लीवर होता है वो सही हो जाता है। इसका काढ़ा बनाकर पीना चाहिए। अब बात आती है हार श्रृंगार की, जिसे हम नाइट जैस्मिन कहते हैं। गठिया, अस्थमा, खुजली, गंजापन, लीवर जो डैमेज हो जाता है, परेशानी हो जाती हैं, हृदय, हार्ट हमारा होता है, और डेंगू, साइटिका, बवासीर, घुटनों में दर्द, घुटनों की चिकनाई कम होना, बहुत सारी बीमारियों में काम आता है, बालों का झड़ना। तो इसलिए हार श्रृंगार का पौधा लगाना चाहिए। अब गुड़हल, गुड़हल काली माता को बहुत पसंद है और गुड़हल के फूल की मैं हमेशा अपनी हर पूजा पाठ में गुड़हल की विशेषता बता चुकी हूँ। थोड़ा सा मैं हार श्रृंगार के बारे में और बताती हूँ। घर में वैसे हम बहुत सारे प्लांट लगाते हैं अपनी खुशी के लिए, लेकिन अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो आप हार श्रृंगार के पत्तों को, फूलों को पीस कर अपने बालों में लगा सकते हैं। घर में सुख शांति आती है, बहुत ऊंचाई तक जाते हैं ये पेड़ और इसको हमेशा अपने घर के बैक साइड में लगाना चाहिए। मंगल कार्यों में अगर आप जाते हैं, किसी भी काम से जा रहे हैं, आप किसी कोर्ट कचहरी के काम से जा रहे हैं, आप किसी अपने बॉस से, अफसर से मिलने जा रहे हैं, किसी के साथ मीटिंग है, तो आप जैस्मिन का फूल अपनी पॉकेट में रख कर लेकर जाइए। बहुत ही शुभ होता है, आपके सभी काम बनेंगे, शांति और शक्ति देता है, खुशियाँ आती हैं, भाग्य की कमजोरी को दूर करता है। शिवजी पर हार श्रृंगार के पुष्प चढ़ाने से सुख संपत्ति प्राप्त होती है, सभी काम बनने लगते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी शमी। शमी का पौधा जिस घर में वहाँ की जो सारी परेशानियाँ होती हैं, सारी प्रॉब्लम्स जो होती हैं, उनको अपने ऊपर ले लेता है और सूखने लग जाता है। मंगलकारी होता है। शिव जी पर और गणेश जी पर हमेशा जो समी पौधा होता है उसका पत्ता चढ़ाना चाहिए। अगर आप शिव जी पर सोमवार को और बुधवार पर, बुधवार के दिन गणेश जी भगवान पर समी का पत्ता चढ़ाते हैं तो आपकी सभी परेशानियाँ दूर होती हैं। शनि की साढ़े साती हो तो घर में अवश्य लगाना चाहिए। पूरब दिशा में ईशान कोण में लगाना चाहिए। विजयदशमी के दिन लगाने से और अक्षय तृतीया के दिन लगाने से बहुत ही शुभ होता है। तो समी के पौधे को आप अपने घर में अवश्य लगाएँ। अक्षय तृतीया के दिन लाकर लगाएँ, आपके सारी मन, मनोकामनाएँ पूरी हो जाएँगी। तो आप देख सकते हैं घर में इस तरह से छोटे छोटे मनी प्लांट का पौधा, समी का पौधा, करी पत्ता आप देख रहे हैं, तुलसा जी, ये सब पौधे लगाने से आपके घर की नेगेटिविटी दूर हो जाती है। अगर समी का पौधा और तुलसी का पौधा सूखने लगे, गुड़हल का पौधा सूखने लगे, तो समझ लीजिए कि आपके घर की सारी नेगेटिविटी को वो अपने ऊपर ले लेते हैं। तुलसा जी को इसीलिए हमेशा आँगन में लगाया जाता है क्योंकि तुलसा घर में आने वाली नेगेटिविटी को तुलसा जी अपने ऊपर ले लेती हैं। समी का पौधा इसीलिए घर के बाहर लगाया जाता है कि वो अपने ऊपर सारी नेगेटिविटी ले लेता है। जैसे नंदी के कान में हम कुछ बात बोलते हैं, वैसे ही अगर हम बेलपत्र के पत्ते पर या तुलसा जी के पत्ते पर अपनी प्रॉब्लम्स बोलते हैं तो हमारी मनोकामना पूर्ण हो जाती हैं और विपत्तियाँ जो होती हैं, परेशानियाँ, वो दूर हो जाती हैं। तो इसलिए बेलपत्र का पौधा ज़रूर लगाना चाहिए और वो आप सोमवार को शिव जी पर चढ़ाने के भी काम आ जाता है। बेलपत्र के पत्तों का रस पीने से पेट की जो पथरी होती है और जो शुगर होता है वो भी सही हो जाता है। तो केले के पेड़ की तो बहुत सारी विशेषताएँ मैं आपको किसी अलग से बड़े से वीडियो में दूँगी। और ये है तोरई का पेड़। तो तोरई की जो बेल वेल होती है ये और ये अनार, ये सब आपके ना पूजा पाठ में काम आते हैं। तोरई आती है, तोरई के पत्ते आते हैं, जब हम अपने पितरों के लिए खाना भोज निकालते हैं तो तोरई के पत्तों पर अगर हम रोटी के टुकड़े, पूरी के टुकड़े ऐसे निकाल कर पक्षियों के लिए रख सकते हैं। और अनार का जो पौधा होता है ये माता काली को, माँ भवानी को, जगदम्बा को बहुत पसंद है। अनार के फूल, अनार की लकड़ी से अगर आप किसी भी मंत्र के जाप करते हैं, लिखते हैं, तो वो भोजपत्र पर लिखते हैं, अगर हम कमल अनार की लकड़ी से, तो वो सिद्ध हो जाते हैं मंत्र। अनार की लकड़ी से हवन भी किया जाता है। अनार का फूल माता भगवती को चढ़ाया जाता है, फल चढ़ाया जाता है। और आम का पेड़, आम का पेड़, आम जैसे आप मौसम में आम खाते हैं तो उसकी गुठलियाँ लगा देते हैं और अक्षय तृतीया के दिन अगर आम का पौधा आप लगाते हैं, पूजा पाठ में आप कलश स्थापना करते हैं तो आपको परेशान नहीं होना पड़ता, आप लेकर लगा सकते हैं। दूब घास भी आप किसी बॉटल को काट कर या किसी गमले में लगा सकते हैं, भगवान पर चढ़ाने के हर पूजा पाठ में काम आती है। बेलपत्र की विशेषता तो आप सभी जानते हैं कि भगवान पर चढ़ाया जाता है। बरगद का पेड़, बरगद कहीं भी निकल जाता है, वैसे आपको नर्सरी से मिल जाएगा।
तो बड़ पूजा होती है तब भी काम आता है और बरगद पर अगर हम जल चढ़ाते हैं प्रतिदिन तो हमारे पितृ प्रसन्न रहते हैं। जो बच्चे आज्ञाकारी नहीं होते हैं वो आज्ञाकारी हो जाते हैं। ये है कुशाघास। मैंने कुशाघास गमले में लगाई हुई है। कुशाघास से तर्पण के काम आती है, शंकर भगवान पर चढ़ाने के काम आती है। जब ग्रहण पड़ता है तब भी हम कुशाघास को अपने किचन में, फ्रिज में, मंदिर में रख देते हैं तो अशुद्धता नहीं रहती है ग्रहण काल में। अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी होती है तो उसके पास भी कुशाघास रख सकते हैं। तो इस तरह से आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो बताइएगा, ऐसे वृक्ष आप अवश्य लगाएं। Till then bye bye.